दोस्तों, यदि आपने साल 2024 में इंटर पास किया था और इंटर पास 25,000 प्रोत्साहन राशि के लिए अगर आपने ऑनलाइन आवेदन किया था तो मैं आपको बता दूं, अब आप सभी का जो User id password है वो मिलना शुरू हो चुका है। अब User id password आ जाने के बाद आगे की जो प्रक्रिया है उससे कैसा पूरा करना है, कैसे फॉर्म को फाइनल सबमिट करना है, मैं उसका स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताऊंगा। क्योंकि फाइनल सबमिट नहीं करेंगे तब तक आपको राशि नहीं मिलेगी, ये आप ध्यान रखिएगा। बाकी बहुत सारे ऐसे छात्र आए हैं जिनको अभी तक आईडी पासवर्ड ही नहीं मिल पाया है, तो आईडी पासवर्ड आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं उसका भी पूरा जानकारी मैं देने जा रहा हूं और किनको आईडी पासवर्ड मिल रहा है वो भी आप इस video को देखने के बाद समझ भी जाएंगे। आइए अपने स्क्रीन पर चलकर पूरी डिटेल जानकारी देता हूं कि कैसे आपको आगे जो है आईडी पासवर्ड आने के बाद फॉर्म को सबमिट करना होता है।
इंटर पास पच्चीस हज़ार रुपये के लिए अगर आपने आवेदन किया है और आपका आईडी पासवर्ड आ चुका है या आपको आईडी पासवर्ड नहीं मिला है तो कैसे लेना वो भी बताएंगे। आईडी पासवर्ड आ जाने के बाद फॉर्म को सबमिट करने के लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल या लैपटॉप में जो भी ब्राउज़र है उसे ओपन करना है, गूगल में टाइप करना है Online update STM। आपके सामने online update S T M dot in का यह ऑफिशियल website आएगा, इससे आपको ओपन करना है और यहीं पर एक लिंक मिलेगा Bihar board 12th pass scholarship 2024, जिस पर आपको क्लिक करना है। तमाम जानकारी स्कॉलरशिप के बारे में यहाँ पर बताई गई है, आप पूरी जानकारी यहाँ से समझ सकते हैं। नीचे स्क्रॉल कर कर आना है और यहीं पर देखेंगे आपको स्टूडेंट लॉगिन का ऑप्शन मिलते हैं, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको जो भी आईडी पासवर्ड मिले उस आईडी को यहाँ डालेंगे, जो पासवर्ड मिले हैं उससे डालेंगे, कैप्चा कोड को डालकर लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। लेकिन अभी भी बहुत सारे ऐसे छात्र आए हैं जिनको आईडी पासवर्ड नहीं मिले हैं या किनको मिला है वो चेक करना चाहते हैं, पहले उसके विषय में समझ लेते हैं, फिर आगे मैं फॉर्म सबमिट कर कर आपको दिखाने वाला हूं। देखिए, इसके लिए सिंपली आपको इसी website पर आना है। सबसे पहला काम करना है चेक एप्लीकेशन स्टेटस के सामने आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपका जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालिए और सर्च वाले विकल्प पर क्लिक करें। आपके सामने आपका स्टेटस आएगा जिसमें देखेंगे आपका सबसे पहले अकाउंट वेरीफाई होना चाहिए, अकाउंट वेरीफाई है। बेनिफिशरी स्टेटस में आपका सारा डिटेल इस प्रकार ग्रीन टिक होना चाहिए। इस प्रकार अगर ग्रीन टिक है और अभी तक आपको आईडी पासवर्ड नहीं मिले हैं तो आईडी पासवर्ड आप खुद से भी बनवा सकते हैं, उसका जानकारी मैं बताऊंगा। लेकिन जिनका अगर मान लीजिए यहाँ पर बेनिफिशरी डिटेल में डिटेल अगर पूरा ग्रीन टिक नहीं है तो आपको आईडी पासवर्ड अभी नहीं मिल सकते हैं, ये कान खोलकर आप समझ लीजिए। जिनका अगर इसमें से किसी कारण से रिजेक्ट हुए हैं तो उससे आप सुधार भी कर सकते हैं। वो कैसे करना है तो चैनल पर जाइए, दो दिन पहले हमने इस video को बनाया था जिसमें सुधार करने का सभी तरीका बताया था। अब जिनका सभी डिटेल वेरीफाई हो चुका है, आईडी पासवर्ड नहीं मिला है तो एक लिंक यहाँ पर दिए गए हैं get user ID and password, जिसके सामने आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सिंपली आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो फॉर्म भरते समय आपने मोबाइल नंबर दिया है उससे डालना है, सेंड वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे, आपके नंबर पर User id password चला जाएगा। उसके मदद से आपको लॉगिन करने के लिए पुनः यहाँ पर स्टूडेंट लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। जो आईडी पासवर्ड आपको मिले होंगे उससे आप यहाँ पर फिल करेंगे, कैप्चा कोड को डालेंगे, लॉगिन करेंगे। वैसे पासवर्ड सभी को वन टू थ्री फोर ही दिए जा रहे हैं, आईडी आपका अलग हो सकता है। लॉगिन करते ही इस प्रकार आपके सामने आपका डैशबोर्ड आएगा, जहां पर देखेंगे आपका जो भी स्टेटस है वो देखने को मिलता है। ये वेरीफाई है, मतलब कि आपका जो अकाउंट की डिटेल है वो वेरीफाई है। यहाँ पर आपकी पूरी जानकारी भी देखने को मिलता है। इसमें आप कुछ भी सुधार नहीं कर सकते हैं, इन बातों को आप ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पर देखेंगे आपका रजिस्ट्रेशन पर ग्रीन टिक है, डिपार्टमेंट एंड बैंक वेरिफिकेशन भी ग्रीन टिक है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन मिलते हैं फाइनलाइज एप्लीकेशन का, जिस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद फॉर्म को फाइनलाइज करने के लिए आपको तीनों चेक बॉक्स पर आपको टिक करना होगा। एक ऑप्शन मिलता है सबमिट योर एप्लीकेशन का, जिस पर आपको क्लिक करना है। बाकी यहाँ पर कुछ जानकारी पूछी जा रही है, जिसमें आपका जो नाम है वो सही है, आप यहाँ पर एस करेंगे, पिताजी का नाम सही है, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर सही है, डेट ऑफ बर्थ सही है, आपका नंबर सही है, साथ ही साथ आधार पर आपका नाम सही है, आधार नंबर सही है, आप जो है अविवाहित है तो यहाँ पर एस करेंगे। बाकी माताजी का नाम सही है, डिस्ट्रिक्ट आपका सही है, उसके अलावा रोल नंबर आपका सही है, और डेट ऑफ बर्थ आपका सही है, मोबाइल नंबर सही है, ईमेल आईडी सही है। तो इस प्रकार सब पर क्या करना है, एस एस कर देना है। उसके बाद नीचे में एक ऑप्शन मिलता है फाइनल सबमिट एप्लीकेशन का, जिस पर आपको क्लिक करना है। थोड़ा सा आपको वेट करना है। आपने जो भी मोबाइल नंबर दिया है वो उस नंबर पर एक OTP क्या होगा, उस OTP को यहाँ पर फिल करना है। एक ऑप्शन मिलता है वेरीफाई OTP and proceed का, जिस पर आपको क्लिक करना है। अगर OTP ना मिले तो आप यहाँ पर रिसेंट OTP पर भी क्लिक कर कर दोबारा OTP अनवा सकते हैं। उसके बाद इसका जो प्रिंट है आपको निकाल कर अपने पास सुरक्षित रख लेना है। इसके आगे आपको कुछ नहीं करना है। बाकी जब आप फॉर्म को फाइनल सबमिट कर देते हैं उसके बाद आपको यहाँ पर अपना एप्लीकेशन स्टेटस समय समय पर चेक करते रहना है। यहाँ पर क्या होगा कि मैं अभी आपको बता भी देता हूँ, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डालकर सर्च करेंगे तो ये जो फाइनलाइज, अ, डिटेल है वो आपको यहाँ पर एस मिलता है और एप्लीकेशन पेमेंट स्टेटस में इन प्रोसेस हो जाएगा। पेमेंट आपको वही उम्मीद रखिए कि एक महीने, अ, पंद्रह दिन, बीस दिन जैसे ही डिपार्टमेंट के पास पैसा आएगी फिर ये राशि आपको मिल जाएगा।
दोस्तों अभी आपने देखा, मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया कि आईडी पासवर्ड अगर आपको मिल चुके हैं तो आगे फॉर्म को कैसे सबमिट करना है। उम्मीद करता हूं आपने पूरी जानकारी समझा होगा। तो इस video को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।